नमस्कार दोस्तों, Quick InsPire यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, बर्बादी से बचना चाहते हो तो घर की महिलाओं को ये चार काम कभी मत करने देना। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम आपको महिलाओं के द्वारा किए जाने वाले ऐसे चार कामों के बारे में बताएंगे। यदि अगर महिलाएं ऐसे चार काम करती हैं तो घर में बर्बादी आने लगती है। कौन से हैं वो चार काम, आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। लेकिन सबसे पहले कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि हर रोज़ नए वीडियो आप आसानी से देख सकें। अब चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि एक स्त्री किसी भी घर को स्वर्ग बना सकती है तो किसी घर को नरक भी बना सकती है। स्त्री को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है, इसलिए एक स्त्री जो भी करती है उसका असर पूरे घर पर पड़ता है। आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि किसी भी पुरुष की सफलता के पीछे एक स्त्री का हाथ होता है, वो चाहे माँ, बहन या फिर पत्नी के रूप में ही हो सकती है। ऐसे ही शास्त्रों में बताया गया है कि कुछ कर्म ऐसे होते हैं जिनको स्त्रियों के द्वारा करने पर एक पुरुष की प्रगति प्रभावित होती है। दोस्तों, इसलिए शास्त्रों में कुछ कामों को स्त्रियों को ना करने को कहा गया है। यदि वो काम स्त्रियां करती हैं तो परिवार में गृह क्लेश और संकट उत्पन्न होते हैं। हमारे भारतीय समाज में एक स्त्री से यह आशा की जाती है कि वो परिवार की मर्यादा को बनाकर रखे और अगर वह उस मर्यादा को लांघती है तो वो परिवार को बर्बाद करने का कारण बनती है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के अब आपको स्त्रियों के द्वारा किए जाने वाले ऐसे चार कामों के बारे में बताते हैं जो कि स्त्रियों को कभी भी नहीं करने चाहिए। नंबर एक, शराब पीना। दोस्तों, शराब पीना किसी भी इंसान के लिए हानिकारक होता है, फिर चाहे वो स्त्री हो या पुरुष। शराब एक बसे बसाए घर को उजाड़ देती है। दोस्तों, वैसे भी शास्त्रों में शराब पीना राक्षसों का गुण माना गया है। एक स्त्री को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। ऐसे में अगर घर की लक्ष्मी ही शराब पीने लगे तो आप सोच सकते हैं उस घर की क्या हालत हो सकती है।
दोस्तों, शास्त्रों में महिलाओं के लिए शराब का सेवन बिल्कुल भी निषेध माना गया है। ऐसी मान्यता है, अगर एक स्त्री शराब पीकर कुछ उल्टी सीधी हरकतें करती है तो समाज की मान मर्यादा को ठेस पहुंचती है। दोस्तों, जिसकी वजह से परिवार की बदनामी होती है, इसलिए स्त्रियों को शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर दो, पराये मर्दों से दोस्ती। मित्रों, हमारे भारतीय समाज में लड़के और लड़की की दोस्ती को ठीक नहीं माना जाता है। वैसे भी स्त्रियों को पवित्रता के नाम से जाना जाता है। एक स्त्री अपने पति, पिता, पुत्र और भाई के अलावा और किसी भी पुरुष से बात नहीं कर सकती है। ऐसा करना उसके लिए निषेध माना गया है। माना जाता है कि एक स्त्री का पराये मर्द से दोस्ती करना उसके परिवार के लिए संकट उत्पन्न कर सकता है। इसलिए अपने परिवार को इस संकट से दूर रखने के लिए उन्हें इन सारे नियमों का पालन करना पड़ता है। इस समाज में कुछ ऐसे पुरुष भी हैं जो सिर्फ अपने फायदे के लिए ही स्त्रियों से दोस्ती करते हैं। ऐसे पुरुषों से स्त्रियों को बच के रहना चाहिए। नंबर तीन, बिना वजह यहाँ वहाँ घूमना। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि स्त्रियों को बिना वजह इधर-उधर नहीं घूमना चाहिए। यहाँ तक कि घर में ऐसे भी नियम बनाए गए होते हैं कि एक स्त्री बिना घर वालों से पूछे कहीं भी घूमने नहीं जा सकती है। यदि एक स्त्री बिना घर वालों की इजाज़त से कहीं घूमने चली जाती है तो घर में क्लेश होना अनिवार्य है। इसके अलावा शादीशुदा स्त्रियों के लिए यह नियम और भी सख्त है। वो बिना अपने पति के इजाज़त से कहीं भी घूमने नहीं जा सकती। नंबर चार, पति से अलग रहने वाली महिला। दोस्तों, हमारे समाज में एक स्त्री की पहचान एक पुरुष पर निर्भर करती है। जब एक स्त्री की शादी हो जाती है तो उससे यह आशा की जाती है कि वो अपने ससुराल में सुखपूर्वक रहे। दोस्तों, इसके साथ ही वो अपने पति और सास ससुर की सेवा करे। उस स्त्री से ये भी आशा की जाती है कि ससुराल में कुछ भी उसके साथ हो जाए, लेकिन उसे अपना ससुराल छोड़कर नहीं जाना चाहिए। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि पति पत्नी के बीच किसी बात को लेकर कहा सुनी हो जाती है। ऐसे में कुछ स्त्रियां अपने पति का घर छोड़कर चली जाती हैं। हमारे समाज में पत्नी के लिए पति का घर छोड़ना अच्छा नहीं माना जाता है। ऐसे में जो स्त्रियां अपने पति का घर छोड़कर अलग रहती हैं, उन्हें हमारा समाज चरित्रहीन कहता है। तो दोस्तों, यही वो चार काम ऐसे हैं जो कि घर की महिलाओं को कभी भी नहीं करना चाहिए।
अगर आपने इस वीडियो को अंत तक देखा है तो हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों में फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का आइकन ज़रूर दबाएं, क्योंकि दोस्तों इसी से आप आगे आने वाले वीडियो आसानी से देख पाएंगे। फिर मुलाकात होती है एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।